घर में बरकत लाने के आठ उपाए ज्योतिश शास्त्र में धन की देवी मा लक्षमी को प्रसंद करने के कई प्रभावी उपाए बताए गए हैं। कहा गया है कि ये उपाए घर में सुख सम्रिद्धी लाने में मदद करते हैं। साथ ही इन्हें अपनाकर देवी लक्षमी की कृपा भी आपप हमेशा बनी रहेगी। आए जानते हैं ज्योतिश शास्त्र के कुछ खास उपाए के बारे में जिन्हें अपनाकर आप भी जल्दी धन्वान बन सकते हैं। 1. घर में पूजा करते समय का पूर जरूर जलाएं। यह नकारात्म कोर्जा को खत्म करके सकारात्मक्ता लाता है। 2. इसके अलावा शाम के समय पूजा में सरसों के तेल का दीपक लगाएं और उसमें लोग भी डाल दें। ऐसा करना बहुत शुब माना जाता है। 3. जब भी रोटी सेंखे तो पहले तवे पर दूद के छीटे मारें और पहली रोटी गाए को दें। ऐसा करने से मा लक्ष्मी प्रसन होती हैं और घर में बरकत आती है। 4. हर रोज पक्षियों को दाना डालें। ऐसा करने से करिय और तरक्की के बीचा रही सारी बाधाएं दूर हो जाती हैं और जीवन में सुख सम्रुद्धी आती है। 5. इन सब से अलग सप्ताह में एक बार घर में गूगल का धुआं करना बहुत शुब माना गया है। 6. हर गुरुबार को तोसी के पौधे को दोध चड़ाएं। इससे आर्थिक स्थिती में तेजी से सुधार होता है। 7. मा लक्षमी को प्रसन करने के लिए शुक्रवार का दिन बेहद खास माना गया है। ऐसे में शुक्रवार की रात मा लक्षमी की विधी विधान से पोजा करके उन्हें दोध से बनी मिठाई का भोग लगाएं। इससे मा लक्षमी प्रसन होकर खूब धन देती हैं। 8. साथ ही शनिवार के दिन पीपल के पेड़ के नीचे सरसों के तेल का दीपक जलाएं। इससे शनी और मंगल ग्रे शुब फल देते हैं। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी हो, तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद, आपका देन शुब हो।